और वहीं हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल ने पांच राज्यों में होने वाले चुनावों को लेकर अपना बयान दिया है। jp dalal ने चुनावों में बीजेपी के बेहतर प्रदर्शन का दावा किया है तो बीजेपी छोड़ने वालों को स्वार्थी नेता बताया। आपको बता दें कि कृषि मंत्री jp dalal loharu हलके में करोड़ों रुपए के विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करने पहुंचे थे, जहां उन्होंने लोगों की समस्याएं भी सुनी।
जब से नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने, जब से कांग्रेस से बाहर की कोई सत्ता सरकार स्पष्ट बहुमत की आई, तब से ही सत्ता में पहले रहे हुए लोग तरह तरह के षड्यंत्र करते हैं और जब भी चुनाव आता है तो वो ऐसा माहौल बनाने की कोशिश करते हैं कि हाँ ये मिल गया, ये मिल गया, एक हो गए, और ऐसा माहौल बनाते हैं कि जैसे जनता का आशीर्वाद उनको मिलेगा। भाजपा सीधे जनता के बीच में रहती है, जनता का आशीर्वाद लेते हैं। वो जोड़ तोड़ करके इलाकावाद, जातिवाद, क्षेत्रवाद या अलग अलग पार्टियों की मदद लेके सरकार बनाना चाहते हैं। हम सिर्फ जनता का आशीर्वाद सेवा करके बनाना चाहते हैं। मुझे भरोसा है कि आज देश के जनमानस का, देश के गरीब का, देश के कमजोर तबके का पूरा का पूरा समर्थन मोदी जी की तरफ है, भाजपा की तरफ है। ऐसा है कि कुछ आदमी दूसरी पार्टियों से आए थे, उन्होंने जनता की सेवा नहीं की, उनको अब उम्मीद नहीं है कि ना तो भाजपा उनको टिकट देगी, ना जनता उनको आशीर्वाद देगी, तो वो अपना सुरक्षित ठिकाना ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन वो जहां मर्जी चले जाए, उनको हार का मुंह देखना पड़ेगा।